हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन जरूर दबाना, क्योंकि आप हमारा कोई भी वीडियो मिस ना करें। और साथ ही साथ आप इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम लोगों को, या तो व्हाट्सएप में शेयर करें या फिर आप कोई भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से शेयर करें। 99% लोगों के पास कोई भी Goal नहीं है। तो जब किसी के पास Goal नहीं है तो आदमी घूम घूम के कहाँ पे जाएगा? तो वो वहीं पे आके रुकेगा जहाँ पे उसको कुछ नहीं मिलेगा। तो इस दुनिया में अगर कुछ भी अचीव करना है तो Goal बनाना बहुत ज़रूरी है। तो Goal कितने प्रकार के होते हैं? Goal होते हैं दो प्रकार के। दो प्रकार के Goal, एक होता है लॉन्ग टर्म Goal और दूसरा होता है शॉर्ट टर्म Goal. तो मैं आज आपको इस दो प्रकार के Goal के बारे में सारा डिटेल दूंगा, जिससे आप फॉलो करके अपनी लाइफ चेंज कर सकते हो। वो कैसे, तो आइए डिस्कस करते हैं। एक होता है long term goal. Long term goal कितने प्रकार के होते हैं? लॉन्ग टर्म Goal किसको कहते हैं? लॉन्ग टर्म Goal कहते हैं कि अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं, समझिए आप कोई छोटे से बिजनेसमैन हैं, तो आपको इस अच-, कोई अचीव करना है टारगेट, तीन साल बाद मुझे कुछ करना है, या फिर तीन साल बाद मेरे ब्रांचेस इतने होंगे, या फिर मुझे पाँच साल बाद इतनी कमाई करनी है। अगर आप एक स्टूडेंट हैं या फिर एक स्टूडेंट, अ, परसुएशन, आप ग्रेजुएशन परस्यू कर रहे हो या फिर आप पीजी कर रहे हो अपना, तो आप, आपका Goal रहेगा कि पीजी के बाद में मुझे एक कॉर्पोरेट जॉब ज्वाइन करनी है, या फिर एक बिजनेस स्टार्ट करना है, या फिर मुझे, अ, कुछ सर्विस ज्वाइन करना है। तो आप वो कैसे करेंगे, इसको कहते हैं लॉन्ग टर्म Goal. बहुत सारे लोगों के पास सिर्फ लॉन्ग टर्म Goal रहते हैं, कहने के लिए तो सिर्फ लॉन्ग टर्म Goal, लेकिन जब बात आती है उसको अचीव करने की, जब तीन साल या पाँच साल हो जाते हैं तो वो अचीव ही नहीं हो पाता है। कैसे? तो आइए इस वीडियो में जानते हैं हम लोग, अगर आपको अपना लॉन्ग टर्म Goal अचीव करना है तो उसके लिए क्या-क्या करना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहली बात है, अगर आपको अपनी लॉन्ग टर्म Goal अचीव करनी है तो आपको अपना शॉर्ट टर्म Goal, जो मैंने इस वीडियो में स्टार्टिंग में बताया था कि गोल्स दो प्रकार के होते हैं, एक होता है लॉन्ग टर्म Goal, एक हो, दूसरा होता है शॉर्ट टर्म Goal. अगर आप अपना शॉर्ट टर्म Goal अचीव नहीं कर पाए तो आप अपना लॉन्ग टर्म Goal के बारे में भूल जाइए, क्योंकि लॉन्ग टर्म Goal आपका होगा ही नहीं। क्योंकि जब आप अपना छोटी-छोटी कमिटमेंट आप करोगे नहीं तो लॉन्ग टर्म कहाँ से होगा। तो मैं आपको इसमें डिटेल में बताऊंगा कि कैसे आप अपना छोटा-छोटा Goal बनाकर, शॉर्ट टर्म गोल्स बनाकर अपने लॉन्ग टर्म गोल्स जो भी आप ड्रीम करते हो या फिर आप ड्रीम जॉब या फिर आपका ड्रीम बिजनेस या फिर आपका ड्रीम सर्विस ज्वाइन करना, जो भी है वो आप कैसे अचीव कर सकते हो। तो पहले स्टार्ट करते हैं। अब लॉन्ग टर्म के गोल के बारे में मैंने आपको बताया है और आपको उसके डिटेल में जाऊंगा। उससे पहले मैं बताऊंगा कि अगर आपको अपना लॉन्ग टर्म गोल अचीव करना है तो कहां से स्टार्ट करोगे आप। आप स्टार्ट करोगे शॉर्ट टर्म गोल से। तो शॉर्ट टर्म गोल मतलब क्या? शॉर्ट टर्म गोल होता है एक दिन का, शॉर्ट टर्म गोल होता है एक वीक का, शॉर्ट टर्म गोल होता है एक महीने का, शॉर्ट टर्म गोल गोल होता है ज्यादा से ज्यादा छह महीने का। तो कैसे इसको डिवाइड करेंगे हम लोग? तो पहले आप ये जान लीजिए कि अगर आपका short term goal, long term goal achieve करना है तो शॉर्ट टर्म गोल को अचीव करना ही है। तो मानिए कि आपका लॉन्ग टर्म गोल एक साल का है तो आप उसको डिवाइड करेंगे एक एक महीने में क्या-क्या उसके लिए अचीव करना है। तो उसके बाद एक महीने को आप डिवाइड करेंगे एक वीक में, क्योंकि एक महीने में चार वीक्स आते हैं तो चार वीक्स में आप डिवाइड करेंगे पूरे एक महीने को। तो जब आप चार, चार वीक्स में डिवाइड करेंगे तो एक दिन मिलेगा आपको। तो एक दिन में चौबीस घंटे हैं, तो चौबीस घंटे में आप क्या करोगे? तो चौबीस घंटे में आपके, आपके स्क्रीन के सामने ये चौबीस घंटे हैं। तो चौबीस घंटे में इंसान करता क्या है? तो चौबीस घंटे में इंसान करता ये है कि आठ घंटे सोता है वो। तो मान लीजिए आप सात घंटे सोते हैं, कोई सात छः घंटे सोता है, कोई आठ, कोई नौ भी सोता है, तो एवरेज इसका हो गया आठ घंटे। तो आपके पास बचे सोलह घंटे। सोलह घंटे में इंसान आठ घंटे काम करता है, या तो आठ घंटे काम करता है अगर आप काम कर रहे हो, या फिर अगर आप बिजनेसमैन हो आठ से नौ घंटे काम करते हो, या फिर अगर आप स्टूडेंट हो तो आठ से नौ घंटे आप स्कूल या कॉलेज में आप गुजारते हो। तो आपके पास बचे सिर्फ आठ। तो आठ में से अगर दो घंटे आप ट्रैवलिंग में निकाले तो छः घंटे बचते हैं। तो ये आपका लॉन्ग टर्म अचीव करने पे पूरा पूरा निर्भर करता है कि आप ये छः से सात घंटे दिन के चौबीस घंटे में कैसे बिताते हो। तो इस दिन के छः से सात घंटे आप क्या करते हो वही आपका कैरेक्टर है। मतलब अगर आप इस दिन के छः सात घंटे का पूर्ण उपयोग नहीं कर पाए तो समझिए आप अपना लॉन्ग टर्म तो क्या शॉर्ट टर्म में भी कुछ नहीं कर पाओगे, आप जो हो वही रहोगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन जरूर दबाना, क्योंकि आप हमारा कोई भी वीडियो मिस ना करें। और साथ ही साथ आप इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम लोगों को, या तो व्हाट्सएप में शेयर करें या फिर आप कोई भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से शेयर करें।